अधिकता लोग आपने देखा होगा अपनी जिन्दगी में परिशान रहते हैं और इसका दोश एक दूसरे के उपर लगा देते हैं जब हम महिनत करके कोई भी काम बार बार करते हैं और फिर भी उसमें तरक्की नहीं मिलती तो व्यक्ति खुद अजीब सा हो जाता है उसका दिमाग भी काम करना बंद कर देता है वो परिशानी से भरा नजर आता है जिसके चलते उनका काम भी रुख जाता है आपको खुद समझ नहीं आता कि आखिर यह है क्या हो रहा है शायद वो कहावत यहां बिल्कुल सटीक पैठती है ढूटते को तिनके का सहारा काफी होता है उसके बाद वो अपनी राशी और कुंडली के आधारों पर ग्रहों का पता लगाने की कोशिश करता है आपको बता दें वैसे भी ग्रहों की बदलती चाल जीवन को नाकाम बना देती है किसी ग्रह की दशा बदलने से राश्यों की दशा भी निरंतर बदलती रहती है अक्सर इस बदलती चाल में कभी कोई ग्रह किसी राशी के लिए खुश्या लेकर आता है तो कभी परेशानी में उल्जा देता है अब की बार भी कुछ ऐसा ही हो रहा है एक जून से खुद मालक्ष्मी पांच राश्यों के दौर पर आने वाली है जिसके चलते इन पांच राश्यों की किसमत चमकने वाली है मालक्ष्मी इनके घर में आने वाली है यह लोग एक जून से काफी माला माल बनने वाले हैं इनकी किसमत में कुछ ऐसे शुबयोग बन रहे हैं जिसके चलते इनहें विशेश लाव होने वाला है जून का महीना इन राशियों के लिए अपार धन लेकर आ रहा है चले आपको बताते हैं कौन सी हैं वो खुश नसीब राशियां वो राशियां हैं मेश राशी, मीन राशी, वरश्चिक राशी, धनू राशी और कन्या राशी इन पांच राशियों को आज रात से भागे का साथ मिलने माला है इनके घर में सुख शांती रहेगी व्यपार में लाव होगा संतान की ओर से सुखद समाचार भी इनको मिल सकता है आपके घर में कोई भी सरकारी नौकरी की कोशिश कर रहा है तो यह काम भी उसका बन सकता है सारे काम इनके बनते चले जाएंगे Next 9 Spiritual से आकाश की रिपोर्ट